Hello guys, welcome back to my YouTube channel study with SAVI. मैं हूं सविता। दोस्तों आज के इस वीडियो में करने वाले हैं Hindi Grammer के तीस क्वेश्चन जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं आज के प्रश्न क्या है। देखिए आपकी तैयारी कैसी चल रही है एग्जाम को लेकर के। आज का पहला प्रश्न है, मैं आज नहीं पढ़ूंगा, कौन सा वाक्य है? आपको इस वाक्य में बताना है ये किस प्रकार का वाक्य है। ऑप्शन है निषेधवाचक वाक्य, विधिवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य या फिर संकेतवाचक वाक्य। तो जैसा कि आपको इस वाक्य में पहले ही नहीं शब्द दिया गया है तो ये प्रकट करता है एक निगेटिव का, तो यहाँ पर निगेटिव ही होगा, यानी कि निषेधवाचक वाक्य होगा। ये एक प्रकार का निषेधवाचक वाक्य है। अगला है ओह या पिट ही गया, इसमें कौन सा वाक्य है? विधिवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यानी कि विस्मयवाचक वाक्य सही हो जाएगा। ओह शब्द एक विस्मय प्रकट कर रहा है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला है यदि तुम चलो तो मैं भी चलूँ, कौन सा वाक्य है? विस्मयवाचक, आज्ञावाचक, संकेतवाचक या फिर निषेधवाचक वाक्य। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी संकेतवाचक वाक्य हो जाएगा। यदि तुम चलो, यहाँ पर एक संकेत व्यक्त कर रहा है, यदि तुम चलो तो मैं भी चलूँ। अगला है तुम अपने काम में सफल रहो, कौन सा वाक्य है? इच्छावाचक, संदेहवाचक, विधिवाचक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अपनी इच्छा प्रकट कर रहा है कोई भी व्यक्ति कि तुम अपने काम में सफल रहो। अगला है रस भरा कौन सा तत्पुरुष समास है? ऑप्शन है कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको यहाँ पर रस भरा शब्द में समास बताना है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करण तत्पुरुष ये सही हो जाएगा। जैसा कि जो इसका विग्रह होगा रस भरा का, रस से भरा, तो से विभक्ति करण तत्पुरुष की होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी करण तत्पुरुष हो जाएगा। अगला है स्वर्ग प्राप्त कौन सा तत्पुरुष है? कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या फिर संबंध तत्पुरुष। तो इसका जो समास विग्रह होगा स्वर्ग प्राप्त का, तो इसका जो विग्रह है वो होगा स्वर्ग को प्राप्त। तो यहाँ पर आपको देखना है को विभक्ति किस समास में आती है, किस कारक में आती है। तो ऑप्शन जो दिए गए हैं इसमें ऑप्शन नंबर ए यानी कर्म तत्पुरुष सही हो जाएगा। जो को विभक्ति है वो कर्म की होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला है यथासंभव कौन सा समास है? द्विगु, तत्पुरुष, अव्ययी भाव या फिर कर्म धारय। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अव्ययी भाव, यथासंभव शब्द में अव्ययी भाव समास है।
अगला है वीणा पाणी कौन सा समास है? करण तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास या फिर द्वंद्व समास। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि बहुव्रीहि समास सही हो जाएगा। वीणा पाणी शब्द में बहुव्रीहि समास होगा। बहुव्रीहि समास वो होते हैं जो दो शब्द मिलकर किसी तीसरे शब्द का विशेषण बन जाते हैं, तो उसे ही बहुव्रीहि समास कहते हैं। इस शब्द में दोनों शब्द जो होते हैं वे प्रधान नहीं होते हैं और जो तीसरा शब्द होता है वो प्रधान होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे वीणा पाणी अर्थात सरस्वती जी। अगला है दु अन्नी कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास या फिर द्विगु समास। तो आपको यहाँ पर दु अन्नी शब्द में समास बताना है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी यानी कि द्विगु समास सही हो जाएगा। द्विगु समास वो होते हैं जो कि पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होते हैं जिसमें, और दूसरा पद जो होता है वो संज्ञा होता है। इसलिए यहाँ पर दो शब्द जो है दो एक संख्या का बोध करवा रहा है, इसलिए यहाँ पर द्विगुवाचक समास हो जाएगा। अगला है पदबंध कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन दिए गए हैं दो, तीन, चार या फिर पाँच। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। पदबंध तीन प्रकार के होते हैं, लेकिन ये जानना बेहद ज़रूरी है कि पदबंध क्या होता है। तो जब दो या दो से अधिक शब्द पद नियत क्रम और निश्चित अर्थ में किसी पद का कार्य करते हों तो वहाँ पर ही पदबंध होता है, उसे ही पदबंध कहा जाता है। अगला है निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द कौन सा है? ऑप्शन दिए हैं एकत्र, नीरस, मंत्रिमंडल या फिर योगी राज। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि मंत्रिमंडल ये सही हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए साप्ताहिक, वीणा, वाष्प या फिर सिंदूर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए यानी कि साप्ताहिक सही हो जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इसका शुद्ध रूप क्या होगा। अगला है निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द कौन सा है? ईर्ष्या, अनुकूल, आशीर्वाद या फिर नक्षत्र। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी नक्षत्र जो शब्द है ये अशुद्ध रूप से लिखा गया है। अगला है निम्नलिखित में से आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। यहाँ पर नहीं पूछा गया है। ऑप्शन है वायुसखा, हुताशन, विभावसु या फिर बी पथगा। आपको यहाँ पर नहीं बताना है, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि बी पथगा शब्द आग का पर्यायवाची नहीं है और ये तीनों आग के पर्यायवाची हैं। अगला है निम्नलिखित में से इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। लिप्सा, कामना, यातना या फिर स्पृहा। तो आपको यहाँ पर इच्छा का पर्यायवाची शब्द जो नहीं है वो बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि यातना जो शब्द है वो इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसलिए ये राइट हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अम्बु, सर, मेघ पुष्प या फिर नीर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सर जो है वो पानी का पर्यायवाची नहीं है और ये सारे अम्बु, मेघ पुष्प, नीर ये सारे पानी के पर्यायवाची हैं।
अगला है, निम्नलिखित में से घर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, पावक, सदन, साला या फिर निकेतन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए यानी कि पावक शब्द घर का पर्यायवाची नहीं है और ये तीनों हैं शब्द जो वो घर के पर्यायवाची हैं। अगला है, विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन दिए हैं दो, चार, छः या फिर तीन। तो जो विशेषण शब्द होते हैं वो होते हैं चार प्रकार के। कौन कौन से होते हैं ये जान लीजिए, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक, सर्वनामिक विशेषण। ये विशेषण चार प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है तीन, चार, पाँच या फिर छः। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी यानी कि सर्वनाम छः प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये जानिए, पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक। ये छह प्रकार के सर्वनाम होते हैं। अगला है, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन है दो, चार, पाँच या फिर सात। यहाँ पर ऑप्शन बी यानी कि उत्पत्ति के दृष्टि से शब्द देखे जाएं तो चार प्रकार के होते हैं। क्या क्या होते हैं? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। ये चार प्रकार के शब्द होते हैं। अगला है, रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद होते हैं? दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो ऑप्शन नंबर सी यानी रचना की दृष्टि से शब्द के जो भेद होते हैं वे चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो, सॉरी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। रचना की दृष्टि से शब्द तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? यौगिक, रूढ़ और योगरूढ़। अगला है, संज्ञा के भेद कितने होते हैं ये आपको बताना है। ऑप्शन है दो, चार, पाँच या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि पाँच हो जाएगा। संज्ञा पांच प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक और द्रव्यवाचक। ये पांच प्रकार की संज्ञा होती है। अगला है, विकारी और अविकारी शब्दों के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन दिए हैं दो, चार, छः या फिर आठ। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट हो जाएगा। विकारी और अविकारी शब्दों को मिलाकर आठ भेद होते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं और अविकारी चार प्रकार के होते हैं। तो जो विकारी होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और अविकारी कौन-कौन से होते हैं ये जान लीजिए। जो विकारी शब्द होते हैं वो होते हैं संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण। ये चार प्रकार के विकारी शब्द हो गए। और अविकारी जो होते हैं वो होते हैं क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। ये चार अविकारी शब्द होते हैं। तो यही चार चार मिला करके आठ हो जाएंगे।
अगला है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? ऑप्शन है कृपा, जाति, नमक या फिर कुलीन। तो ऑप्शन नंबर डी ये सही हो जाएगा, ये संज्ञा शब्द से यानी कि कुल शब्द से बनाया गया है। अगला है, यथा समय समास कौन सा है? तत्पुरुष समास है, अव्ययीभाव, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि समास है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यानी कि अव्ययीभाव समास है, यथा समय में अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला है, प्रत्येक समास है द्वंद्व, द्विगु, अव्ययीभाव या फिर कर्मधारय। ऑप्शन नंबर सी यानी कि अव्ययीभाव समास यहाँ पर सही हो जाएगा, प्रत्येक शब्द में अव्ययीभाव समास होगा। अगला है, तिरंगा है कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, तिरंगा एक बहुव्रीहि समास है। अगला है, कवि का स्त्रीलिंग रूप आपको बताना है। ये प्रश्न काफ़ी बार परीक्षाओं में देखने को मिलता है। तो ऑप्शन देखिए क्या है, कवयित्री, कवियाड़ी, कवयित्री या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही हो जाएगा, ये स्त्रीलिंग का सही रूप है, इस तरह से कवयित्री लिखा जाता है। अगला है, सूर्य का स्त्रीलिंग रूप क्या है? सूर्याड़ी, सूरी, सूरा या फिर सूर्या। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी यानी कि सूर्य का स्त्रीलिंग रूप सूर्या होगा। अगला है जो कि आज का लास्ट प्रश्न है, पेड़ से फल गिरा इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? संबंध, अपादान, संप्रदान या फिर अधिकरण। तो पेड़ से फल गिरा यानी कि जो फल है वो पेड़ से अलग हो रहा है, तो अलग होने की स्थिति में अपादान कारक होता है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी अपादान कारक सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।